बेतर स्वास्थ पाने के लिए एक अच्छी लाइफ स्टाइल की जरूरत होती है और आप अपने दिन की शुरुआत कैसे करते हैं इसमें इसका एक बड़ा रोल होता है अपने दिन की शुरुआत आवेश और जल्दबाजी में करना सही नहीं है क्योंकि इसका असर आपके हेल्थ पर भी पड़ता है तो चलिए जानते हैं कि बेहतर स्वास्थ पाने के लिए आपके दिन का रूटीन कैसा होना चाहिए सुबह की दिनचर्या बनाना आपके शार्रिक के साथ मानसिक सेहत के लिए भी काफी एहम है सुबह जल्दी उठने की कोशिश करें ताकि आपके पास तयार होने के लिए पर्याप्त समय हो और आप अपना सुबह का काम कर सकें एक समय को सेट करें और हर दिन एक ही समय पर उठें यहां तक की वीकेंड पर भी. कम से कम आधे घंटे वोक आउट करने से भी शरीर दुरुस्त हो जाता है. अगर आप एक ही वोक आउट करके बोर हो चुके हैं तो अपने वोक आउट रूटीन में कुछ नया एड़ कर सकते हैं. वो डांस या हलकी जॉगिंग ही क्यों नहों? यह आपके शारिक और मानसिक स्वास्थे को बहतर बनाने में मदद करेगा. बहुत से लोग नाष्टा स्किप कर देते हैं लेकिन आपको बता दे कि हमारे शरीर को सुबह में उर्जा की आवश्यक्ता होती है. अगर आप नाष्टा नहीं करते हैं तो चड़-चड़ हम हैसूस करना और काम पर ध्यान ना लग पाना ऐसी समस्याएं सामने आ सकती हैं. तो नाष्टे में प्रोटीन और फाइबर युक्त खाना भी जरूर खाएं. पानी पीना सबसे अच्छी चीजों में से एक है, जो आप खुद को स्वस्थ और फिट रखने के लिए कर सकते हैं. एक दिन में पर्याप्त मात्रा में पानी पीएं. पानी पीने से विशाक्त पदार्थों को बाहर निकलने में और शरीर के अलग-अलग कारियों को कुशलता पूर्वक पूरा करने में मदद मिलती है. अगर आपको सादा पानी पीना मुश्किल लगता है, तो आप नीमबू पानी ट्राइ कर सकते हैं. तो सुबह उठते ही इन चीजों को जरूर करें और एक अच्छे दिन की शुरुआत के साथ ही ने स्वास्थिका भी ध्यान रखें.